सलाम साथियों मेरा नाम मनीश है और कविता बोल पर आपका स्वागत है आज जो मैं कविता पढ़ रहा हूँ उसका शीर्शक है उबामा के रंग में ये कौन है और इसके रचेता हैं लीला धर मंडलोई बहुत ही बहतरीन कविता है आप सुनिये और हमें कॉमेंट बॉक्स में बताईए कि आपको कैसी लिए मैं पढ़ा लिखा होने के गर्व से प्रदूश्यत हूँ मैं महानगर के जीवन का आदि एक ऐसी वस्तो में तब्दील हो गया हूँ कि भूल बैठा अच्छाई के सबक मेरा इमान नहीं चीन पाता उन गुणों और व्यवहार को जो आदिवासियों की जीवन पद्दती में शुमार मौलिक और प्राकृतिका मरता है और एक उम्दा जीवन के लिए बहतर सेहत के वास्ते विकल भी मैं कविता में बादार लिखकर विरोध करता हूँ मैं करता हूँ अमरीका का विरोध और मान बैठता हूँ कि लाल जंडा अब भी शक्ति का अक्षय सोध है वो था और होगा भी किन्तु जहाँ उसे होना चाहिए क्या वो है मैं उसे देखना चाहता हूँ आदिवासी की लाल भाजी, कुल्ठी और चॉलाईन में मैं उसे पेजा में देखना चाहता हूँ और सहजन के पेड़ पड मैं एक आदिवासी स्थ्री की टिकुली में उसके रंग को देखना चाहता हूँ और उसके रक्त कणों में लेकिन वो टंगा है शहर के डॉमिनो पिज्जा की दुकान के अंधेरे बाहरी कोने में वो संसत में होता तो कितना अच्छा था बंगाल और केरल में वो कितना अनुपस्थित है और बेरंग अब वो किसानों से दूर किन पहाड़ियों में बारूज जुटा रहा है वो कितना टाटा में और कितना मडॉक में और आम आदमी में कितना धर्म में कितना कितना जाती वेवस्था स्त्रियों में उसे होना चाहिए था और छात्रों में भी किताबों में वो जो था हर जगे अब कितना और किस रूप में विचारों में उसका सामराज कितना पुखता उसे कुंद्रू में होना चाहिए था पाटी में और चोखा में एंटी ऑक्सिडेंट की तरह उसे टमाटर में होना चाहिए था, उसे रेशेदार खाते पदार्थ की तरह पेट से अधिक सोच में होना चाहिए, अब उसे सूख्ष्म पोशक आहार की तरह दीमाग में बसना चाहिए, हलांकि ये एक फैंटेसी, अब और विकारों को खत्म करने का खाब के मुश्किल बहुत, लेकिन उसे शामिल होना चाहिए, कोमल बास की सबजी की तरह, कि वो हाशिये पर बोलता रहे और जरूरत की ऐसी भाशा में कि कोई दूसरा सोच न सके उन शब्दों, जिसमें लाल जहंडे के अर्थ बिन्यस थे, रोजमर्रा के जीवन में शामिल रोटी दाल और पानी की तरह, उसकी व्याप्ति के बिना, उस गहराई की कलपना कठे, जो लाल विचार की आत्मा है, महानगर के अंधि दिशाओं में, एक अंतिम और साजे विकल्प के लिए, मैं अब भी बस सोचता हूँ, मेरी इस सोच में पार्टी की सोच कहां? कहां बुद्ध जीवियों की सहभागिता और कामरेडों की यथार्थ शिरकत? दिल से सोचने के परिणाम में दिमाग को भूल बैठे सब, और डूब गए उन महानगरों में, जिन पर कबजा अमरीका का। मैं अब भी लाल भाजी और कुंद्रू के समर्थन में ठहरा हुआ, कि वो संगठन के लिए जरूरी, और पेजा और बाटी और हाशिये का जीवन, जहां से अब भी हो सकती हैं शुरूआती। ये मैं बोल रहा हूँ जिस पर विश्वास करना कठें, कि मैं बोलता हूँ, तो अपनी छूटी और बिकी जमीन पर खड़ा होका है, और वो तमाम उन लोगों की जो न्याय के लिए अपने तरीके से लड़ रहे हैं, और उनके पास नहीं कोई मेधा और महाश्वेता, उनक मैं वहीं पहुँच कर एक लाल जंडे को उठा कर कहना चाहता हूँ, कि पाटनर, मैं भटकाओ के बावजुद तुम्हारे साथ हूँ, कि मैं महानगर में किंतु आत्मा के साथ महाँ, जहां अब भी सुगंध है हाशिये के समाज की, संघर्ष के, कि मैं कुछ नहीं, संघर कोना नहीं, जहां लाल जंडा डॉमिनो के पास जबरन टांग दिया गया है, ओबामा के रंग में ये कौन है, मैं उसके खिलाफ हूँ, शुक्री